किसी शायर ने क्या खूब कहा है, लोग बदलते नहीं गालिब, बस बेनकाब हो जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त, मैं आपका host motivational speaker Sohal Kumar Soni एक बार फिर से अपने चैनल में मैं आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग बात करेंगे जो हमेशा बात होती है सफलता की, जाहिर सी बात है, और सफलता रिलेटेड चैनल ही है ये देख रहे हैं आप। और सफल होने के लिए जो मूलभूत चीज़ें चाहिए होती हैं हम लोग लगातार डिस्कस करते रहें। चैनल में आप बने रहिएगा, लगातार बने रहिएगा, क्योंकि सफलता एक ऐसी चीज़ है जिसकी चर्चा लगातार होती रहनी चाहिए, क्योंकि एक माहौल आपको चाहिए ही चाहिए कि अगर आपको सफल होना है तो ऐसे माहौल में रहना होगा, ऐसे लोगों से बातचीत करना होगा जो आपकी तरह हमारी तरह सोचते हैं। अगर आप ये चैनल देख रहे हैं, ये वीडियो देख रहे हैं, तो इसका ये मतलब है कि आपकी हमारी सोच बिल्कुल एक जैसी है। तो अगर आप सफल होना चाहते हैं तो माहौल बहुत ज़रूरी है। और आज हम लोग इस सेशन में आज हम लोग बातचीत करेंगे कि तुक्के से मिली हुई कामयाबी क्या सही कामयाबी आप मानेंगे? तो जवाब है इसका बिल्कुल नहीं। आप कभी-कभी तुक्के से कामयाब हो जाते हैं, लेकिन सही मायने में आप कामयाब नहीं होते हैं। सही मायनों में कामयाब होने के लिए आपको कुछ मूलभूत तत्व होते हैं, उस पर अपनी मौलिकता पे आपको कायम रहना होगा। आपकी मौलिकता क्या होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए? आपकी मौलिकता एक हीरो की तरह होनी चाहिए, आपकी एथिक्स जो होने चाहिए एक हीरो की तरह होने चाहिए, आप सिद्धांतवादी होने चाहिए, आप के कुछ उसूल होने चाहिए, यानी कि आप उसूल के पक्के होने चाहिए। तुक्के से कभी-कभी कोई भी जीत सकता है, आप भी जीत, कभी-कभी आपको मिला होगा, वो जीत मिली होगी, और तुक्के से मिली कामयाबी हमेशा नहीं रहती है। जैसे आ, मैं हमेशा एक चीज़ का विरोध करता हूँ, जुए से मिली हुई कामयाबी, यानी कि कभी आप जुआ खेलते हैं और जुए में जीत जाते हैं तो क्या आप कामयाब हो जाएंगे? क्या आपको लॉटरी से मिला हुआ धन आपको उस, वो खुशी दे पाएगा जो आप घिस घिस के आप सफल होते हैं? तो जवाब है बिल्कुल नहीं। अगर आपने लॉटरी से मिला हुआ धन कमाया है तो एक दिन वो धन खत्म हो जाएगा, लेकिन अगर आपने आप मेहनत करके और अपनी मौलिकता पे रहते हुए लगातार आपने काम किया है और वो सफलता प्राप्त करते हैं, मैं उस सफलता की बात करता हूँ, मैं कोई क्राइम से पैसे हुए कमाने कमाए हुए पैसे की बात नहीं कर रहा हूँ, कोई शॉर्टकट से पैसे कमाने हुए शॉर्टकट से कमाए हुए पैसे की बात नहीं कर रहा हूँ। हम लोग बात कर रहे हैं अपनी मूलभूत चीज़ों पर रह के कामयाब हो जाना, इस दुनिया से लड़ के कामयाब हो जाना, तुक्के से मिली हुई नहीं। आप देखिए एक चीज़ है आ, कि मिट्टी एक ही है, सबकी मिट्टी एक है, मेरी भी मिट्टी एक है, आपकी भी मिट्टी एक है। और बड़े बड़े रेस्टोरेंट के बगल में वो आपने देखा होगा भीख मांगता हुआ बच्चा, उसकी मिट्टी भी एक ही है। और जो अच्छे घरे अच्छे घरे अच्छे घरों के लोग हैं उनके बच्चे, दोनों की एक ही मिट्टी है, लेकिन क्या अंतर है दोनों के मिट्टी में। आप देखिए एक बच्चा जो है भीख मांग रहा है या तरस रहा है कि काश मैं भी इस रेस्टोरेंट में जा पाता, और एक बच्चा है जो उसके पापा खाने का ऑर्डर देते हैं और खाना आता है, टेबल पे आता है और बहुत सारी चीज़ों को वो छोड़ देता है, यानी कि प्लेट में छोड़ देता है। तो सोचिए क्या अंतर है।
अंतर वही है जो अभी हम लोग बात कर रहे हैं। सफल होना आपका बेहद निजी स्वार्थ है, यानी कि आपको सफल होना ही पड़ेगा। आप देखिए उस बच्चे के साथ क्या हुआ। आज वो बच्चा जहाँ पैदा हुआ उसके माँ बाप वैसे नहीं थे कि आज वो उस रेस्टोरेंट में बैठ के खा सके। मिट्टी एक ही है, मिट्टी दोनों की एक ही है, लेकिन एक आदमी जो जाता है अपने बच्चे को रेस्टोरेंट में लेके, यानी कि उसने अच्छे कर्म किए, यानी उसके बच्चे को भी अच्छे कर्म मिले। तो दोस्तों, आप कभी भी मत सोचिए कि सिर्फ आपको सफल अपने लिए होना है, अपने लोगों के लिए होना है, अपनी पीढ़ियों के लिए होना है। तो अपने मौलिकता पे कायम रहिए, मौलिक चीज़ों को जो हीरो का जो एटीट्यूड होता है वो अपनाए रहिए और लगातार फाइट करते रहिए। सभी लोग फाइट कर रहे हैं यार, रोना नहीं है, बिल्कुल रोना नहीं है। अगर आप सुन रहे हो, रोना नहीं है। सफल जब सफलता की फाइट करते हो आप, मैं समझ रहा हूँ आपकी बात, आप चाहे दुकानदार हो, स्टूडेंट हो, आप किसी भी लेवल पे हो, जब आप फाइट करते हो तो उस फाइट में कितनी परेशानी होती है, मेरे ख्याल से आप इस चीज़ को समझ रहे हो और मैं भी समझ रहा हूँ। लेकिन उस फाइट में बने रहना ही ना असली हीरो का काम है। आप बने रहो उस फाइट पे, बने रहो। अगर आप उस फाइट में बने रहते हो तो आप पाओगे कि आप में हीरो का एक तत्व आ चुका है, हीरो एलिमेंट। और जिस दिन ये एलिमेंट आपके अंदर आ जाएगा, लगातार फाइट करते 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 रहो, करते रहो, करते रहो, करते रहो, करते रहो, कभी रोना नहीं है, घबराना नहीं है, राइट वे में जाके अच्छे तरीके से अच्छे अच्छे लोगों के संपर्क में रहना है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो, इस तरह की वीडियो में चर्चा में लगातार बने रहो, हमारे साथ बने रह सकते हो। बहुत सारे लोग हैं, उनके साथ बने रह सकते हो। मतलब माहौल में आपको रहना होगा, कभी भी निगेटिव माहौल में आपको नहीं जाना होगा। और मिट्टी का ही खेल है, अगर इस तरह की मिट्टी आपकी बन जाती है तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको आप प्राप्त ना कर सको। और आपका बच्चा भी वो सारी चीज़ें अचीव करेगा। ना सिर्फ आपका बच्चा, आप सोचो सिर्फ अपने बच्चे के लिए काम नहीं करते हो, ना सिर्फ आपका बच्चा बल्कि आपके बच्चे का बच्चा भी आने वाले समय में ज़िंदगी में वो सारी चीज़ें पाएगा जो हम ह्यूमन बींग्स इतनी सारी चीज़ों का निर्माण कर रहे हैं। तो दोस्तों, सफल सिर्फ अपने लिए मत होइए, सफल अपने परिवार के लिए, अपने बच्चों के बच्चों के लिए सफल होइए, क्योंकि सफलता आपका बिल्कुल निजी अधिकार है। जैसे शिक्षा का अधिकार होता है, उसी तरह सफलता का अधिकार आपका बिल्कुल निजी अधिकार है। और कभी भी मत सोचिए कि मैं सफल क्यों होऊंगा। बहुत बहुत सारे लोग बोलते हैं सर मुझे मोटिवेशन नहीं आता है। मोटिवेशन आप लीजिए भी मत, क्योंकि मोटिवेशन से आप एक दिन चलेंगे, दो दिन चलेंगे, लेकिन जिस दिन आपके अंदर वो प्रेरणा आ जाएगी, जिस दिन वो हीरो तत्व आपके अंदर आ जाएगा, ईश्वर तत्व आ जाएगा कि मुझे हर हाल में कामयाब होना है, सिर्फ अपने लिए नहीं। मैंने आपको इतनी बड़ी बात कह दी कि देखिए एक बच्चा है जो रेस्टोरेंट के बाहर उस खाने को तरसता है और एक बच्चा है जो खाने की प्लेट में ढेर सारा खाना छोड़ता है। आप किस तरफ जाना चाहते हैं? अपने बच्चों को अपनी पीढ़ियों में आने वाले समय में आप किस तरफ लेके जाना चाहते हैं? आप अच्छे पोजीशन में, ठीक है, बहुत अच्छे, अच्छी बात है, और अच्छे पोजीशन में होइए। पैसे कमाने का कोई अंत नहीं है, सिर्फ पैसा आ, कमाने से काम नहीं चलेगा। पैसे के साथ साथ आप उसकी सेविंग रखिए, आप उस पैसे को वहाँ इन्वेस्ट करिए जहाँ से आपको अच्छे पैसे आते हों, सिर्फ अपने लिए नहीं, अपने आने वाले लोगों के लिए, अपने आसपास के लोगों के लिए। जब भी कोई आपके मित्रों में कोई शादी होती है, जब भी आ, आपके पहचान में कोई शादी होती है, तो आप उसके जगह पे जाएं तो अच्छे गिफ्ट लेके जाएं। ऐसा होना चाहिए। ऐसा तभी होगा जब आप कामयाब होंगे। और कामयाबी कितना होना है आपको, ये आपको डिसाइड करना होगा कि आप अपनी मूलभूत तत्वों पर रहते हुए कामयाब अगर होते हैं तो एक समय ऐसा आएगा कि जब आपके बच्चे, आपके सोसाइटी के लोग आपसे बहुत खुश होंगे। तो सफल होइए यार, मूलभूत तत्वों पे कायम रहते हुए सफल होइए। जितना ज़्यादा आप सफल होंगे उतना ज़्यादा सोसाइटी के आप हीरो होंगे। और सिर्फ अपने लिए कामयाब नहीं होना है, बल्कि अपनी आने वाली पीढ़ियों के लिए कामयाब होना है। छोड़े जाता हूँ आपको इन विचारों के साथ। क्या विचार हैं आपके, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।